बारिश का बहाना हो या चाय पीने का, पकौड़ा दोनों रीजन से ही अच्छे लगते हैं। तो आज हम आपके साथ में शेयर करेंगे चने दाल की पकौड़ा की रेसिपी। बहुत ही स्वादिष्ट, क्रिस्पी, कुरकुरे और बनाना इसे बहुत आसान है, बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं चने दाल की पकौड़ा। और रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। तो चने दाल की पकौड़ा बनाने के लिए यहाँ पे हम एक कटोरी चने का दाल लिए हैं और इन्हें हम तीन से चार घंटा पहले भिगो के रख दिए थे। दाल अच्छे से फूल चुके हैं। तो अब इन्हें हम ग्राइंडिंग जार में डाल दिए हैं और इन्हें दरदरा पीस लेंगे। तो पीसने से पहले हम थोड़ा सा दाल इसमें बचा के रखे हैं, बाद में ऐड करेंगे, आपको दिखाएंगे। तो दो हरी मिर्च लिए हैं, एक इंच अदरक का टुकड़ा है और पाँच से छः कली लहसुन है। तो इन्हें हम दरदरा पीस लेते हैं और ना पीसे ये तो इसमें आप एक से दो चम्मच पानी डाल सकते हैं। ज़्यादा फाइन पेस्ट नहीं करना है और ज़्यादा पानी भी आपको नहीं डालना है, एकदम दरदरा पेस्ट बनाना है। दरदरा पेस्ट बनाने से पकौड़ा बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनते हैं। तो आप इन्हें एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तब जो हम चना का दाल बचा के रखे थे एक से दो चम्मच के करीब, उन्हें हम डाल दिए हैं और साथ में डाल देते हैं थोड़ा सा हम प्याज। तो एक महीन कटा हुआ प्याज डाले हैं और धनिया का पत्ता डाले हैं। तो धनिया का पत्ता हम थोड़ा सा ज़्यादा रखे हैं, आप चाहे तो कम ले सकते हैं इससे भी। स्वाद अनुसार नमक डाल देते हैं, हल्दी पाउडर डाल देंगे थोड़ा सा, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा का पाउडर डाल देते हैं और थोड़ा सा हम इसमें किचन किंग मसाला डाल रहे हैं, आधी छोटी चम्मच के करीब। अब हम इसमें डाल देते हैं एक छोटी चम्मच के करीब अजवाइन। तो अजवाइन टेस्ट भी अच्छा लाता है और डाइजेशन के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है। तो अजवाइन को भी डाल दिए है। अब इन सभी को हम अच्छे से मिला लेते हैं और मिलाने के बाद में इसे आपको रखना नहीं है, मिश्रण को फटाफट से पकौड़ा बना लेना है। तो मिल चुके हैं अच्छे से। तो इस तरीके से छोटे छोटे पकौड़ा बनाएंगे इसका, देख सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा मिश्रण बनके तैयार हुआ है। तो इधर हम तेल गर्म होने के लिए रख दिए हैं और पकौड़ा तलने के लिए तेल अच्छा गर्म होना चाहिए। तो आप पहले एक बार तेल को थोड़ा सा चेक कर लीजिएगा। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा मिश्रण डाल के तेल को चेक कर लिए हैं, तेल अच्छा गर्म हो चुका है। तब हम इसमें पकौड़ा सब बना करके डाल देते हैं और शुरू में दो से तीन मिनट तक आपको हाई फ्लेम पे तलना है पकौड़ा को, नहीं तो ये चने का दाल है। और फिर आपको इसे कलर चेंज होने तक मीडियम टू हाई के बीच में रखिएगा गैस का फ्लेम, और क्रिस्पी होने तक इसे आप अच्छे से तल लीजिएगा। तो चना का दाल है ये, अंदर से कच्चा रह जाएंगे तो फिर पकौड़ा स्वादिष्ट नहीं लगेंगे खाने में। तो पकौड़े हम पूरे छोटे छोटे साइज में बनाए हैं, तो इसे आपको तलने में पाँच से छः मिनट का टाइम लग जाएगा। एक बार में आपको ज़्यादा पकौड़ा नहीं डालना है, तेल में गैपिंग रखना है, नहीं तो एक दूसरे में आपस में चिपक जाएंगे। तो एक भी पकौड़ा चिपके नहीं है, देख सकते हैं। तो इन्हें हमें हाई फ्लेम पे सेकते हुए दो से तीन मिनट तक हो चुके हैं।
अब हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देते हैं और मीडियम फ्लेम पे इसे हम तीन से चार मिनट तक और अच्छे से क्रिस्पी होने तक और कलर चेंज, कलर भी चेंज हो जाएगा, गोल्डन कलर आ जाएगा, तब तक इन्हें हम तल लेंगे। तो जब भी कुछ चटपटा खाने का मन होता है तो सबसे पहले पकौड़ा का ही नाम याद आता है, क्योंकि पकौड़ा बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। तो कभी-कभी हम लोग सोचते हैं जो बेसन नहीं है घर में पकौड़ा कैसे बनाएं, तो जो दाल आपके घर में अवेलेबल हो और रखा हुआ हो उसी दाल को आप भिंगाइए और आधा एक घंटा तक फूलने के लिए दाल को रख दीजिए और फुला करके पकौड़ा बनाइए, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। चाहे मूंग दाल हो, मसूर दाल हो या चना का दाल हो, किसी भी दाल को ले सकते हैं आप इस पकौड़े को बनाने में, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। तो पकौड़े अच्छे से तल चुके हैं, इसका कलर जो है चेंज हो चुका है, देख सकते हैं। तो इसे निकाल लेते हैं और जो मिश्रण बचा हुआ है उसे भी हम सेम तरीका से ही तल लेंगे। तो देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लग रहे हैं पकौड़ा देखने से ही। तो उम्मीद करते हैं ये पकौड़ा की रेसिपी आप सभी को अच्छी लगी होगी और रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक कर दीजिएगा। चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी क्रिस्पी कुरकुरे पकौड़ा बना हुआ है। साउंड आप यहाँ का सुन के समझ ही गए होंगे जो पकौड़ा बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है। तो दूसरा बैच को भी हम तल लिए हैं अच्छे से। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। तो हम इसमें खाने के लिए मिर्ची भी तले हैं।